वेल्कम तु डिकोडिंग, CSS & PMS इन्वार्मेंटल साइंस की सीरिज के साथ मैं हूँ साहिरा नौरीन और फर्स चैप्टर इन्वार्मेंटल थौर्ट्स एंड मोमेंट्स हम कबर कर रहे थे आज उसका तीसरा लेक्चर है जिसमें हम पढ़ेंगे इंड्रेस्ट्रियल व किसिसे कंसिडर की जाता है क marks व पढ़ेंटर आनग्यजी है उसके इंड़ कि यह टेशन के वेस्ट्रियोंट से लेक्डेस्टियम वेस्ट्रियेंट वयंट्स इस रे, अगर हम पैन्रेस्टियल रेवलुशन का बगन देखें तो यह 1700 के अंदर से स्टार्ट हो था, और इ जिसके जिसके मैस प्रोडक्शन और चीजों की जो जील थी वो बढ़ गई थी इसके साथ साथ क्या हुआ था इंवर्मेंटल हिजर्स बहुत जादा हो गए थे और इसके लावा इंडरस्ट्रियल रेवलुशन जिसके जो इमन का रिलेशन्शिप है वो बहुत ज़ड़ा इफेक्ट हुआ चेंज हुआ उसके अंदर मेजर चेंज आया अगर हम इंडरस्ट्रियल रेवलुशन के हिस्ट्री देखें तो हमारे पस फोर मेजर एरा आए है जिसके अंदर इंडरस्ट्रियल रेवलुशन अकर गए सबसे पहले 1784 के अंदर ये स्टार्ट हुआ था और ज़ॉरब के तरे स्टार्ट हुआ था मेकैनिकल प्रडक्शन स्टार्ट हो गी थी, रोल, रेल रोट जो है उनकी कंस्रुक्शन हो गी थी जिसमें से ट्रांस्पूटेशन अफ तिंग्स वो इजी हो था और स्टीम पावर का जूज हुआ फिर सेकंड फेस जो था वो 1870 के अंदर हुआ था उसके अंदर मैस प्रोडक्शन, अलेक्टिकल, पावर और अड़ूंट अप्ड़ी लाइन वो स्टार्ट हुआ थर्ड जो के इसका हिस्टरी में देखा जाए तो वो 1969 के अंदर एवलूश बिग डाटा, स्टोरिज इन स्मॉल डिवाइस, रिबोटिक्स और मोर तो कम जो है वो नियर फूचर में हो सकता है अगर हम इंपेक्ट्स ऑफ इंडरस्टी रेवलूशन और इंवार्मन्ट देखें तो सबसे पहले हमारे पस रिसोर्स ट्रेस हो आप फिर पुलूशन है, अर्बिनाइजेशन, वाल्ड लाइफ एक्सटेंट हो रही है, हैबिट लॉस होने कवज़े से एंड ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रहा है, रिसोर्स ट्रेस का मतलब यह है कि जैसे जैसे आप पुलूशन जादा हो रही है तो रिसोर्स जादा रिक्वाइड है, तो उसके घर डेथ रेट कम हो गया है, लाइफ स्पेंट बढ़ गया है, जिसके वज़े से पॉपुलेशन एक्स्पोजिन बहुत जादा हुआ है, आफ्टर इंडिस्ट्री रेवलुशन, सेवंटीन हंडर्ड, सेवंटीन सेंट्री में देखा जाए, तो हीमन पॉपुलेशन वास सेवन हंडर्ड मिलियन था, उस तेम फिफ्टी सेवंट परसंट ग्रोट रेट था, जबके एटीन सेंट्री के अंदर यही आफ्टर इंडिस्ट्री रेवलुशन वन बिलियन हो गया, और इसके दावा इसका जो एक और बेजर इंपेक्ट है, वो अर्बनाइजेशन है, य अर्बनाइजेशन के प्रोसेस टार्ट हुआ, न्यू हाउसेज बने चीक है, और सिटी का स्प्रॉल हुआ, इंडरिस्ट्रियल टाउंस बनना शुरू हो गया, तो इस अर्बनाइजेशन के वजए से फिर इंवर्मेंटल इंपेक्ट बहुत ज़ादा बन गया, प्लूशन अल ताइप अप्लूशन इंक्रीस हो गया, ग्लोबल वार्मिंग, अब पॉपलिशन एक्स्प्लोजन, अर्बनाइजेशन का एंड रिजल्ट ग्लोबल वार्मिंग है, हम लोग ग्रीन हाउस गैसे इमिट करते हैं, ऐस रिजल्ट क्या होता है, ग्लोबल टेपरेचर अब अब मुणने हैं, क्लोबल वार्मिंग, अर्फड्यट का एंड़ ग्लोबल वार्मिंग, पॉपल टाहिए हो ग्लोबल, ग्लोपरेचर बॉपल पॉपल्य शे इंडेशन के इंड़ करते हैं, ज्वर्मिंग, और कि अन्ड़र्मान डॉपार्मिंग रिजल्ट था इस कोाल की बढ़ने के बढ़ने के बीक चीए से प्रकुलूशन सीमिलर्ली एइर प उपिलूशन की कि थरह आउन फर्ट फलजून मेजर कॉज़न हैं इंड़र्स्ट में इंड़र्स्ट्रία पर्लूशन में इतने ही ने Shift probably कुआ करेंगे थैंक्यू